Welcome back to my YouTube channel. आज की इस video में हम बात करेंगे सैग के फॉर्मूले के बारे में। तो दोस्तों, आप सभी को पता है कि ट्रांसमिशन टावर पे जो कंडक्टर लगा होता है उसका सैग कितना होता है, उसी का जो फॉर्मूला लगता है उसमें, उसी के बारे में आज हम बात करेंगे। तो video शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो लोग इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आने वाली video की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, आपको PLS-CADD की Profile दिख रही है। तो अभी हम बात करते हैं सैग के फॉर्मूले के बारे में। तो दोस्तों, ये मैंने यहाँ पे नोट डाउन किया हुआ है, आप देख भी सकते हैं सैग का फार्मूला यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ है Sag Formula। तो इसका जो फार्मूला होता है W L square divided by eight T. W का मतलब होता है weight of conductor and L का मतलब होता है लेंथ, या इसको हम स्पैन भी बोल सकते हैं, और टी का मतलब होता है टेंशन, जो हम इस पे टेंशन यूज़ करते हैं। तो ये इसका मतलब है। अब जैसे यहाँ पे मैंने टावर सपोर्टिंग data भी आपको ओपन किया हुआ दिखा रहा हूँ। तो वेट ऑफ कंडक्टर, तो यहाँ पे हम देखते हैं weight of conductor KG पर मीटर, तो ये है हमारा 2.004। तो वेट ऑफ कंडक्टर हो गया 2.004। तो यहाँ पे मैं आपको इस Profile में जो ये स्पैन दिया हुआ है three triple three point nine seven दिया हुआ है, तो अभी हम नॉर्मल स्पैन का सैग निकालते हैं। जो नॉर्मल स्पैन इसमें दिया हुआ है 400 दिया हुआ है, तो मतलब 2.004 इसका वेट ऑफ कंडक्टर हो गया, नॉर्मल स्पैन हो गया 400। तो इसकी अब टेंशन के बारे में बात कर लेते हैं। ये जो नीचे टेंशन दी हुई है, ये देखो टेंशन केजी में दी हुई है, हर टेम्परेचर पे टेंशन दी हुई है इसमें। तो हम 85 पे अभी बात कर लेते हैं। मैक्सिमम जो इसका सैग है 85 डिग्री पे, 85 डिग्री नो विंड पे जो टेंशन है उसी के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वेट ऑफ कंडक्टर हो गया हमारा 2.004। उसके बाद आपको दिख भी रहा होगा डिस्प्ले पे। उसके बाद है नॉर्मल स्पैन या वे लेंथ और स्पैन भी बोल सकते हैं। तो वहाँ पे लिखा हुआ हमने 400 divided by 2, W L square divided by 2, इसका मतलब होगा weight of conductor into span divided by 2। फिर eight T, eight into tension, tension आप देख सकते हैं three zero double two point zero four, तो ये टेंशन इंटू टेंशन कर दिया। तो इसको जब हम कैलकुलेटर पे अभी आप करके भी देख लो, 2.004 into 400 divided by 2, तो ये हो गया हमारा, स्क्वायर रूट करेंगे तो three two zero six four zero, three twenty six four zero हमारा यहाँ पे आ रहा है। और इसी तरह से हम एट इंटू टी करेंगे तो एट इंटू टी जो इसकी टेंशन है three zero double two point zero four, तो इसको हम इज इक्वल टू करेंगे two four one seven six point three two आ रहा है हमारा। तो ये हमने यहाँ पे इज इक्वल टू किया हुआ है।
अब इसको हम डिवाइड करेंगे तो अब three two zero six four zero divided by जो two four one seven six point three two है वो हम करेंगे। तो अभी आप करके भी देख सकते हैं यहाँ पे two four one seven six point three two is equal to जो करेंगे थर्टीन पॉइंट टू सिक्स। तो हमें इसके बाद पॉइंट के बाद हमने दो ही डिजिट अभी यहाँ पे लेने हैं, तो थर्टीन पॉइंट टू सिक्स मीटर इसका जो सैग है वो आ गया है। तो आप यहाँ पे देख भी सकते हैं टावर सपोर्टिंग जो data दिया है थर्टीन पॉइंट टू सिक्स इसका सैग है एट्टी फाइव डिग्री पे। इसी तरह से आप सभी लोकेशंस का सैग आसानी से निकाल सकते हैं। आप मैच भी कर सकते हैं सारी चीज़ें प्रॉपर। जो सैग का फॉर्मूला है W L square divided by eighty. तो मैंने यहाँ पे आपको एक एक चीज़ एक्सप्लेन कर दी है कि कौन सी चीज़ क्या होती है। तो आई होप दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि सैग का फॉर्मूला क्या होता है और सैग के को कैसे निकालते हैं। तो ये हमारे पास सामने यहाँ पे सैग है। अगर आपको video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करें, कमेंट करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। नई नई video देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें।